यदि हनुमान चालीसा का पठन करना राजद्रोह है तो ये राजद्रोह मैं हजार बार करूंगी। इस राज्य की सरकार को आह्वान देते हुए राणा दंपति पश्चिम nagpur के श्री संकट मोचन हनुमान मंदिर पहुंचे और उन्होंने वहां पूजा अर्चना की। इस मौके पर कार्यकर्ता और पुलिस प्रशासन बड़ी संख्या में मौजूद थे। पेश है संवाददाता संजय मीरे इनकी ये ग्राउंड रिपोर्ट, आइए देखते हैं। जब से मनसे प्रमुख राज ठाकरे इन्होंने मस्जिदों से लाउडस्पीकर निकालने की बात कही है, तब से लेकर अब तक ये मामला तुल पकड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि मस्जिद से भोंगे नहीं उतारे गए तो मस्जिदों के सामने में हनुमान चालीसा का पठन किया जाएगा, ऐसी घोषणा भी उन्होंने की थी और यही से हनुमान चालीसा का पठन का दौर शुरू हुआ। मंदिर और गांव में नेता लोग कर रहे हैं। हाल ही में स्वाभिमान पार्टी के विधायक रवि राणा और सांसद रवि राणा इन्होंने मातोश्री के सामने हनुमान चालीसा पढ़ने की कोशिश की थी, लेकिन राज्य सरकार ने उन्हें हवालात और जेल की हवा खाने के लिए मजबूर कर दिया था। कोर्ट ने भी राणा दंपति को फटकार लगाई थी, जिसके बाद हनुमान चालीसा का पठन करना राजद्रोह का करार कुछ नेताओं ने दिया था। इसी बात को लेकर आज राणा दंपति पश्चिम nagpur के श्री संकट मोचन हनुमान मंदिर पहुंचे। रामनगर में पहुंचते ही कार्यकर्ताओं ने घोषणाबाजी कर उनका भावपूर्ण स्वागत किया। इस मौके पर पुलिस प्रशासन का तगड़ा बंदोबस्त था। राणा दंपति मंदिर प्रांगण में पहुंचते ही जय श्री राम के नारों से पूरा परिसर गूंज उठा था। यदि हनुमान चालीसा का पठन करना राजद्रोह है तो हम राणा दंपति हजार बार ये राजद्रोह करेंगे। ऐसी सरकार को चुनौती देते हुए राणा दंपति ने पूजा अर्चना की। इस मौके पर BCN समक्ष राणा दंपति ने जानकारी दी है।
माझे विदर्भाची ताकद आमच्या पाठीशी आहे, महाराष्ट्राची बजरंगबलीची संकट मोचनची ताकद आमच्या पाठीशी आहे। किती त्रास दिला, किती अन्याय केला तरी हे लढा माझ्या मी तसंच लढत राहणार आहे।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ संजय मीरे, BCN news nagpur.